वो पहले भी मिल चुकी हूँ लेकिन इस बर जब मिलूँगी तो एक मेडल के साथ मिलूँगी लाजबाब असला बढ़ाया उसी उसलेक साथ हमने तोक्यों गई और उसी उसलेक साथ हमने मेडल जिता एक सपना सा होता है अब हर खिलाडी का कि हम कुछ ऐसा कर जाएं कि आदरनिय प्रधान मंजी जी से मिलने का हमें मौका मिले जब मेरा मेडल आया और उन्हेंने मेरे को फोन किया तब से मेरे को पता था कि मैं उनसे मिलूँगा तो तब से मैं विताब हुन से मिलने के लिए तो आज फाइनली मैं उनसे मिल रहा हूँ जाने से पहले उन्होंने बताया था कि सामने कोई भी खिलाडी रहे तो आप अपना नेचरल गेम खेलिएगा जादू पूरे दुनिया में चल रहा है मोधी साप का मैं चाहता हूं कि हमारे मैडलिस्ट एक-एक करके आएं आप से मिलें आपका अभार फ्रकट करें और आप अपना शीर बात देए अजाई हो जाए जगरना सब के पट्टी उतारते हैं तो मैं यह उक्षन करते हूं तो क्रिफना क्योंसे हो और है तो यह तो सब आउक्षन में जाये यहां हुआ है अब मदाई हो। जब प्रक्टिस करते हो तो मैक्सिमूम कितनी बार फ्रेंट हो। सर ओफ सीजन में किम सम सो गया सुचना सर। कितना टाइम जाता है तो उसको कलेकरना लाना किसी की मदद लेते होंगे। मदद लेता हूँ सर बैठ करते हैं। अच्छा इंचे तोवारे हैं सबसे जादा है। निवारे रिखे तो यह है कितना है। इंचा अच्छा परन बड़ा कम। कैसे हो? अब कि वार थोड़ा गोल्ड से चुकिया। अरे असा मन में मत रखो भाई। बहुत बदाई भी हो आपको। भी हैं। लेवारे लेखने के मन में रहा है गया। पर भी हैं। बहुत नचीप आज़ा गया। कोई बात नहीं, और मकर में रुदेगा। यहां। अपने भी होश्ला बड़ा है। बात बड़ा और। अच्छा जोए बढ़ीना। वाजया माँ एक जो न दवाद गय ने थे शिदेव आपी इस उन्दिया जवाणी जो यह आपुछ नहीं हम आप अपने आप यह देख आप यापकर शुटारा अच्छाड एक प्रफ़ करता थे शुटारा थे शुटारा थे शुटारा थे बहुत चाहिए जानी बहुत शांदार किया थेंकियों इस वाँ यह अखसर नोने माला है जी तुर्टेस करते हैं कि अज़तों देभुमी वाले हो तो यहीं बाद है उत्राखंट के लिए आपने देभुमी वाड़ी उसके ज़र यह गद की वाद़ पुरुटराखंट के लिए यह बड़ा स्मिमान है सब्सक्राखंट कि इसमें कितने लोग हैं जो अपने मात्रु भाष्णा में उटकाफंट के वाविना हैं वागे सब अग्रेजी वाले हैं सोमन जी मैं आप से जुरूर जानना चाहूंगा तो कि जाने से पहले आप से बात हुआ था आप तो फोजी इंसान है आप बहुत अच्छा लगा है सब्सक्राखंट कि आमने इतना सब्सक्राखंट इतना मोटिवेट के जाने से पहले भी आप मेरा हमारा परिवार से बात दिया नप बहुत अच्छा लगा में गाले जाने वाले के जुटा के आए या फिर अभी मैं पूर्णा जाओंगा सब्सक्राखंट पुना जाने के बात में फेर चुटी जाने बात में एशन के लिए फेर प्रक्टिस ने नो रेस्ट अभी एशन के लिए टायर ही करना है वार सबसे ज्यादा संकोश वा अब यह बहुत आसान है हमारी हर एथलेट के अलग डिसेबल्टी है उनको समझना उनके साथ काम करना तो पैरा स्पोर्ट्स में कोचिंग करना बहुत अदिफरेंट काम है सर यह बात थाही है कि आप लोगों को हो एक विशिष्ठा रूप से ही सारी चीज़ों है नेल करना है इसमें एक अलगी लेवल देखने के लिए मैंने हंड़िड मीटर में अपने भारत को रिप्रेजेंट करा और मैं आपके लिए चाहूंगी कि मैं सीजिए भी आपके पास मेरे पास कहने के लिए आप स्पीचलेश है चलिए आप सब को बहुत बगाई है मेरी तरब जहें अब जो बड़ा गजब का गवरा मिला है तुम्हें इस बार दो कि अपने जो बात किया वहां पर मुझे एज़ा कोच और मैंने जार आप से कहा कि सर आपको कल भी बात करनी हैं हमसे तो आपने जो कॉंफिटेंस वाली बात करी उसने शायद कॉंफिदेंस फिर से और दिया और खिलाडियों ने जुजहारू उप्रदरशन किया सर मेरे लि जुजह से सर बहुती ब्लेसिंग की फीलिंग है सर आप हमारे साथ हैं हम लोग के गेम में सर ब्रॉंज मेडल के लिए पाइट होती है और अनफॉचनेटली बहुती क्लोज माजन से सर 21, 23, 19, 21 हमारा ब्रॉंज मेडल माच रह गया था बट डेफिनेटली सर आगे वी विल क पारिवार को भी देख रहा था है मैं देख रहा था कि मारी माताजी इतनी भावुक थे जब आप खेल के मैदान से निकली तब उसके साथ क्या बात है जुरू कुछ विश्यस बात ही होगी सर देफिनेटली उनकी तरफ से फिलिंग ओफ हैपिनेस तथा ही सर कि मतलब की उन लोग के लिए भे गर्व का एसास तो है यह कि लोग अब उन्हें जानने लग गए हैं कहां एक ससाइटी पहले बिचारी कहके मुझे बुलाती थी और सिंपताइज करती थी और कहते थे थे तो मैं सर को नहीं मिलती मौल के भार मैं बैडमिंटन नी खेलती और अगर मैं बैडमिंटन नी खेलती सर तो मैं आज ए गुल्डन ओपिचिनिटी नी मिलती सर आपसे मिलने के लिए और पाट जी कहा है बटा तुम दे तक नया खेल फुरू किया भारत का बहुत अच्छा परफॉमेंस रहा सर मेरा मैंने कोशिस की अटाइम नहीं मुल पाया था मुझे लेकिन फाइनल्स में गई सर मैं और मेरी फैमली बहुत खोश है आपने बहुत सावर्दन किया आपने मुझसे बोला था कि प्रेशर नहीं है अपना बैस देना तो सर मैंने बैस दिया और सर मुझे समूद्र में बोड चलानिका मड़ा मन का तर्फा एक यह फे लग उन्मच पर आप पर आपने तो शोड़ा सा वहा पर जाने से थोड़ा सा यह वा परफॉर्मस का थोड़ा है लेकिन बेस्ट परफॉर्मस दिया लेकिन नेक्स्ट एसन गेम्स में ऑलिमिक्स में विद मेडल नेक्स ताइम आज जाओंगा आपका सपोर्ट है जो हम अंदर है उसमें काफी अच्छ से फानाशली सपोर्ट मिल रहा है जिसकी वह ज़े से हम एबरोड जाके ट्रेनिंग कर सकते हैं चाहिए यहां तो भी बाहर भी काफी अच्छ से फानाशली सपोर्ट मिलता ह है तो रियली हिल्प्स अलॉट से थैंक यू संपूर्ट यह मेरा पेला पैरलंपिक था और मैं बच्पन से बीस असरच कित्सा ले चुका हूं मेरे पेर और मेरे स्पाइन पे तो इस बार तो मेडल तो जरूर नहीं लेकिया है पर काफी अच्छा परफॉर्मेंस था हम तो यह गर्व हो रहे है कि उन लोगों को भी बीट किया है हमने और हमारा पेस्ट परफॉर्मस दिया है और ऐसे हमारा अथलीट्स बोल रहे है कि आपका प्रदानमंत्री आपसे बात कर रहे है हमारा प्रजिडेंट या प्राइमिनिस्टर वैसे हमसे परस्नली नहीं बात करते वो हमको इतना घर्व मेसूस होते हैं कि हमारा मन्य प्रदान मंत्री जी हमको इतना हुसला बढ़ाते हैं और इतना सपोर्ट करते हैं तो तैंक यू सो मच सर इसके लिए बहुत-बहुत या भाई जी सब्सक्राइब किया था हुए तो मैंने देखा था अस और मैं लाइव देख रहा हुए तो अब आपका गेव तो भाईया तो अभी तो गहर पे जाता ही तुमको कहें किकट कहा है जरूर सबको लेके जा रहा हूँ सर एक सर जन्दी आचाहिए बताओ मुझे यह तरड़ा टच कर गया जब आपने यह कहा कि मैं अपना यह मेडल कोरोना वोरियर्स को डोनेट कर रहे हैं ने डिवोट करता हूँ यह भाव कैसे आया है कि अपना पूरी देन राज सुबह शाम अलब यहां तक कि खाना पीना तक छोड़ चाड़ियों सब लोग हैल्प में लगे हुए हैं तो बहुत बड़ी बात है सरी सब और फिर उसी वज़े से यह पैलंपिक ऑलंपिक और जो भी हो रहा है अभी देश में और वर्ल्ड में उ देश के लिए समाज के लिए सोचते हैं यह अपने आपके बहुत बड़ी बात होती है जरूब से फादर कोचेज और फैमिली इस जोनों ने भी सपोर्ट कर आउंका तो बहुत बड़ा हाथ है सर लेकिन कोवेट बोई और साब माता पिता किये लिए क्या का का कारकम बना र देखा सब को एक साथ घुमाना जब लें बहुत बागे बड़ो थैंके सर अबनोज नमस्कार सर मुझे गर्व है कि सर मैं देभुमी उत्राखंड का हूं और सर वहां से निकलके और उत्राखंड का पहला मेडल लाना सर मेरे लिए गर्व की बाते और जब आपने मुझे ए सर्फ शौनतर आपको बिशेस्ता अबेगि मेरी तरफ से टापका लाइफ स्टोरी जो है सर्च वह भू पलक का स्लियो्ट मनोज का स्ली ठो गृमका स्टोरी हो यहां जितने जितने ही रोस बैटे सार उन सब का स्टोरी को देखले और पारलल में सर आगर आपका स्टोरी मोटिवेशनल नहीं होगा सर उसके लिए तो हम लोगों को सर वो भी प्रेणा दायत तो है सर एवरीवडी जावेर उसको स्टोरी को आपको पदा नहीं है उल्टा है जब मैं आपको देखता हूं तो मुझे मोटिवेशनल मिनका है मैं करला से हूं मेरा हिंदी उतना अचा नहीं है I am very honored to be here with you. Thank you for everything. ने के पुरे केरल को घरवा है इस बारतो हुपकी में भी केरल ने अपना दंका जवाया तो शुबाज जी मुशकर सब्सक्राइए कोच की सबसे बड़ी इस बार गवड़ोपल है जी सबसे बारत आपको बहुत बहुत दिन्यवाद सर जिस्तेरी किसा आपने सारी बच्चों को जाने से पहले के मोटिवेट किया पूरी टीम याने आपके साथ आपके सपोर्टिंग साथ जपान में भारत की अच्छी प्रतिष्ठा बढ़ा करके आप लोग आए इसा नहीं है आपका कंड़ आपका सबसे बाद सब्सक्राइब करता थारी चीज़ों के अच्छा पोजिटिव इन जितना भी मेरी तो नबरा जपान के लोगों से तोड़ा परिचे ज़रा जाद आई है तो बताते रहते हैं और रुबिना एपके जो आपने ता मोटिवेट किया है हमें बहुत जादा से पॉजिटिव वाइप जाए आई है ऐसी प्लीज मोटिवेट करे इस बार नहीं आय जाए है तब भी मतमाद वहां तक पहुंचे यहीं बहुत बड़ी एक्टिमेंट है नमस्कार सुर मेरा नाम दीपक है मैं बाड़ा से हूँ और मैं तो आपसे बहुत पहले से बहुत जादा तेजी तरहता हूं क्योंकि आपने जब आये तो सबसे पहले लोग विकलांग ब जिखा कि भी जिव्यांग को लिए एक ऐसा सम्मान दिया जो कभी किसी नहीं दिया था उसके लिए मैं आपका दन्यवाद गड़ता हूं सर मैं करीवन 13 साल से हूँ पैरा शूटिंग के साथ और मैं शूटर्स को कह रहा था तुमने तो एक एक कलर लिया है मेरे पास तो सार करने मैं कि दो गोल्ड है जिलड है दो गोल्ड प्रॉंज है तो गोल्ड सेलवर ब्रॉंज 3 तीनों के तीनों तो बहुत खुश्य हो रही है कि यहे लोग जितनी फ quería-त है था इनोंने उसमें सक्षाल भी रहें एक वाकिannya जो मैं आपके साथ आपका बहुत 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 अ इसलिए करना चाहूँगा कि आपकी पॉपलरिटी मतलब हर जगा है मुझे याद है कि जब इनके मैडल सर्मनी के बाद हम लोग इनको इंटरनाशनल मीडिया के पास ले जाना पड़ता है तो मैं उनको इनको रोक लेता था कि रूख जाईए भी प्रदान मंत्री जी का फोन आने वाला है तो मुझे याद है कि किसी ने बोला कि what I excuse पर बगल में ही किसी और ने उनको रोका बोले नहीं यह सही बोल रहे है तो मुझे ऐसा लगता है कि एक प्रदान मंत्री का इवन बहार के प्रती भी जो यह बहार के मदद सभी लोगं को यह पता है कि इनके साथ हैं वो और जब एक मुझे लगता है आप प्रमुख हैं हमारे तो प्रमुख का विश्वास और प्रमुख की guidance रहती है तो मुझे लगता है कि हमें तो अच्छा करना ही पड़ेगा और हम अच्छा करेंगे धने बाद आपका बहुत दवह दने बाद आप आप अच्छा करते ही है तो लह सिर्फ सर्ड। नजसकार सरै. तो खेल लेगो, उसको मदद करेंगे, गाइड करेंगे, बड़ा कल्चर पादा होगा, चलो भाई, आपका परिवार को तो बहुत प्रसन्न नजाना रहा है, जी बिल्कुल आपके आशिवाद का सर है सर, रेल्टी में आप, आपने वो काम कर दिखाया है, जो देश के जो प्यार जो मीडिया से इस समय मिल रहाना, वो कभी नहीं मिला, इसके लिए मीडिया रहा आप धन्या है सर, चलिए, आप शोकों को बहुत शुक्ता मना है मेरी, बहुत अबहुत अच्छा परपर्परमेंस रहा है, अथलेटिक्स में, और मैं अपना एक्सपिरियन्स एक तो मुझे लगा मेरे डिव्यान कारते हो आपके साथ, सर मेरे टूठाजन फोग में अपना एक्ट जाहा पूरा करके अथलेटिक्स में ट्रेनिंग करना स्टार्ट किया, तो मुझे लगा मेरे स्टेडियम में कुछ दिव्यांग हाथलीट आते थे, मैंने उनको और आज हमने 2005 से स्टार्ट किया कोचिंग करना आज सब दिव्यांग एथलीटों को जानते हैं मैं इन उपलगदियों के लिए सरुपरतम आपका दनवाद करना चाहूंगा खिलाडियों को अपरक्षरोप से बहुत सारी सहायता मिलती है परक्षरोप से उनको जो सम्मान मिलना चाहिए हूँ जब इस मुकाम पर आते हैं और यहां आकर बैठते हैं तो पुरा देश उन्हें जानता है, मीडिया उन्हें पहचानती है तो यह सम्मान देलाने के लिए मैं आपका दनवाद देना चाहता हूँ दिव्यांग जनों को कोचिंग करना यह सिरफ शारी क्षमता से जुड़ा हुआ विशय नहीं सिरफ खेल की टेक्निक से विशय से भी आगे आपको उसकी हर मन की रचना को आपको एड्रेस करना परता है और इसलिए मुझे लगता है कि एकाज बार जो दिव्यांग जनों के कोचिश है उनका एक वर्क्शॉप करना चाहिए उनके अपने एक्स्पिनेस क्योंकि उन्होंने अलग और मैं तो मानता हूँ कि अच्छी किताब बन सकते हैं एक अच्छा गाइड आप तैयार कर सकते ह इस प्रकार से इनको ऐसी समस्यात ऐसे हैंडल करना चाहिए निराशाहिए तैसे क्योंकि आप लोगोंने बहुत कुछ साइकोलोजिकल चीजों को हैंडल किया होगा कभी-कभी माबाप को भी गाइड कर सकते हैं एक अच्छा डोकुमेंट तैयार हो क्योंकि मैं बहुत माइ आफ्लेटिक्स चार थीन साल पहले आई थी और अब मैं अपनी सर की मदद की जो सर ने मेरे को सपोर्ट करा मेरी फैमली ने तो मैं इंडियाज यंगेस्ट पैरालंपियन बन पाई और मुझे आपसे मिलने का मोका मिल पाई मैं बहुत खुश हूँ मैं आपसे किस्ता शेर क अपना चाहूंगे अपना जब आप दो हजार चोदा में परदानवंत्री बने थे मैं उस टाइम पर साड़े ग्यारा साल की थी और मैं इतने खुश होगी थी आपको देखके तो मैं भाग के अपनी मम्मी के पास गई ज़िए मैं ठीक थी तो मैं बोलती मेरा वो बच्पन कि मेरे को इन दादा से मिलवा दो और मुझे दादा से मिलना है कि यह देश को बहुत आगे तक लेकी जाएंगे तो ममा ने बोला कि ठीक है पर पहले कुछ करके दिखा जो न से मिलना है तो सर्थ मैंने साथ साल वीट किया आप से मिलने के लिए 2014 से लेकर और आज मेरा आप सपना पूरा हुआ आप से मिलने का जो बच्चे होते हैं ना जो जब कुछ भी बोलते हैं तो एक प्रकार से वो भगवान की आबाज होते हैं कि तुमने ग्यारा साल की उमर में जो बोला तो तुम्हारी सोच नहीं हो कोई ऐसा संकेत होगा और वही आशिर्वाद बन गए मेरे लिए मेरा भी सपना है सर मैं रियों में सीख्थ रहा था अब मैं फिर थूँ तो कभी ना कभी मैं मेडल जीतूंगा और आप से मैडल के स जाथ मिलूगा यह मेरा सपना है यह दो मेरे लिए सब पैर अलंपी जीमेंट नीदी गाउं में जमने आप से मिलके घर गाया तो सभी एक अधिक अधिक यह नहीं उनको यह था कि यह प्लांपी का हिस्सा बनके आ रहा है वो करे दिए प्रियम से मिला ओ बाई यह अच्छा मेरा टार्गेट रहा है कि गोल्ड ही लाना है अपने देश के लिए मैं चाहता हूं कि पोडियम पर मेरा राष्ट गवान बजे और मैं इस यह जिद है ने इसका तो बड़ा महत्व है जिद होनी चाहिए कि मैं करूंगा मैं ऐसे करूंगा लेकिन अभी जो हुआ उसमें अब मैं अपना स्पोर्ट जो मेरा पैशन है उसके तहत लोगा था स्ट्रेस में जैसे आपने प्संद एक वह फिनिश जा रहा था अब मैं एक्षि इसको रिपीट करना चाहता हूं मैं अपना हाइजम जो टी 63 है पारलम्पिक्स में इसको बहुत में में फोकस मानते है तो यहां पर यही है कि लास्ट टाइम उन्नीस एथलीट गए थे खेलने के लिए इस वार उन्नीस मेडल आये है तो कह सकते महला पैरा स्पोर्ट किस लेवल पर चला गया है यह कोई वो प्रत्यच को परमार की जरूरत नहीं है और सर मैं यह पूछना चाहूँगा सर आप से ज कंट्री को किसी इवेंट में रिप्रेजेंट करने के लिए जाते हैं तो आपके मन में क्या चलता है सर आप कैसे उस कंडिशन को हैंडल करते हैं मेरा बैग्राउंड बहुत सा अब जैसे ही इस एक सामाने परिवाग रहता है अग बच्पन में तो कभी कि स्कूल के प्रिंसिपल भी एकर नाम से बुला देते तो आप ना चोड़ते थे प्रिंसिपल को मेरा नाम मादू करें यह जीवन के खुछी तो रहती है अरेक रहती है लेकिन जब मेरा सारवजेरी जीवन का दाहित्व बना तो एक प्रकार दे मैंने अपने आपको भूला दिया मैं जब कभी कोई नरेंद्र मोगोदी या कोई गाउं से आया हूए इंसरों कुछ सब दिमाग से निकाल दिया जब गुजराथ मेरे काम करता था मेरे मन में रहता था था बहुज मैं नहीं हूँ 6 करोड गुजराथी यह मेरे मन मेरा है और अभी दुनिया के किसी भी लीडर को मिलता हूँ तो मुझे यह नहीं लगना है कि मैं मिलता है मुझे लगना है कि 130 करोड देश वासी हूँ और उसके करना मुझे कभी इंधिरार्टी नहीं होता है कोई बड़ा एक्साइटमेंट भी नहीं होता है जैसा मैं आपको कहता हूँ आप अपना बेस्ट परफॉर्म कीजिए मैं भी मन में रखता हूँ मैं मेरे देश की बात पड़ी ताकत से करूंगा बड़े विस्वास से करूंगा तो यही भाव है और क्या है आपकी सर मेमोरी बहुत सार्फ है सर आप एकदम याद कैसे रख लेते हैं जब आप इन्वाल हो जाते हैं तो फिर आपको याद नहीं पड़ता है जैसे मैं इसको पूछ लिया है उनके प्रिवर परिवार के जीवन में कभी कोई बिमार हो गया यह हुआ तो एक प्रकार से जिसको कहने अपनापन हो जाता है तो इसको एक आनन दलो होता है फिर आपको याद नहीं रखना पड़ता है अपने बहुत इंस्पायर किया मोटिवेट किया हमारे प्लेयर्स को और जिसकी वज़े से हमारे प्लेयर में जो कॉन्फिदेस था हुटना हाई लेवल का कॉन्फिदेस था कि इस इस फर्स टाइम आई साओ दाट इच एड़ एवरी प्लेयर की परफोंड इस बेस्ट ज्य आपकी जो प्रेना रही सर बेटियों के प्रती उसके लिए हाट दिक धनेवा चाहेंगे हम पूरी टीम की तरफ से कि आपने हम इतना मान समान छाहें दिया और सिफ मेडलिस्ट को नहीं जो हम जैसे किलाड़ी जो अमेडल नहीं ला पाई उनको इतना मान समान दिया इसके लिए बहुत बहुत भाब धन्यवाद सर नमस्ते सर मेरा नाम नावदी पैसर मैं भी जैवलीन थ्रोगरता हूं सर अनलग के लिए मैं भी फोर्ट राहूं सर मैडल नहीं ले पाया बस कुछ सेंटीमेटर से मैडल आउड हुआ हूं सर तो सर बस यही है कि यहार दूर रेस्टलर होना चाहते थे अभी मननने है क्या ह सर मैं ने शरुगा धरेसलिंग सेही ही ती गेम्स की क्यूंकि पापा भी रैसलिंग कटे थे तो पापा यह चाहते थे कि मेरा लड़का भी मेरी तरह एक बड़ा स्पोर्समेन मनें पर रसलिंग में तो नहीं कर पाया फिर मैंने दूसरा गैम चूज गया तो फिर मैंने सर जहलेन स्टार किया था पर सर यही है गिर के उठना ही खेल होता है यही हमको स्पोर्समेन स्पिरिट शिखाती है कि अगर गिरे हैं तो उठके दोबारा इतना स्ट्रॉम तरिक्के से खड़ा होना है कि दोबारा देश हम उपर प्राउड करेगा सर अगली बार जरूर अच्छ मेर को मोटिवेशन दिया कि कोई नेक्स्ट टाइम अच्छा करेंगे अभी कोई बात ने आप लोग जो आखरी तपके पहुंचा है ने तापको धुनिया के सबसे बड़े खिलाडियों के साथ थिलना होता है और इसलिए आपको चनोते ज्याना ज्यादा होती है अच्छा क यह है कि जब तक मिले जाने जब तक छोड़ू गाने देखे आपका सबसे बड़ी काकत जो है ना इन दो बात्यों में पकड़ लेका है मैं जान सकता हूं कि रियों में यह हुआ और वही यहां रिपीट हुआ तो आपके मन पर क्या परिस्तिती होगी इसका मैं अंदाज कर सकता हूं सर लेकिन आपकी बात में प्रगट नहीं हो रहा है आपकी बात में पॉजिटिव चीज निकल रही है कि मेरे पास दो बार का एक्स्पिरेंस हैं और मैं और ज्यादा अच्छा करूँ यह सबसे बड़ी ताकत है और आप लिखके रखें मेरे शब्द हैं आप करके और जिस घर का मुख्या है अगर तगड़ा ऊगा ना तो ऐसा होई नहीं सकता उस घर की परगति नहीं तो सर मैं वहीं चीज आपसे रिलेट करता हूं कि सर हमारे देश का मुख्या ऐसा है ना कि ऐसे लगता है जैसे कि जैसे बच्छे स्कूल में फिल निकर देगर उनका ब तो आप हम सबको लीड कर रहे हैं सरहाओ आप इस आपकी सोच इतने अच्छी है सरसाप सबको साथ लेके चलते हैं सर आप खिलाडी नहीं खिलाडी फोजी जितने भी जो देश के लोग हैं जो ग्राउंड लेवल से जुड़े हैं आप उन सब को अपने आप से जोड़ के और उनके लिए काम करते हैं सरफ खिलाडी के भरोसे आप कभी भी देश विजय नहीं होता हैं सारी टीम स्पिरिट चाहिए एको सिस्टिम चाहिए सपोर्ट सिस्टिम चाहिए टेकनोलोजी चाहिए सब चीजों की जरूत पड़ती है और इन सब को एक माला में परोना पड़ता अब जितना बोला जाये मतलब आपको सलाम है तही दिल से सर और आपसे बहुत कुछ सीखने को जो यह पोजिटिव सोच आपने बताया ना सर वो मेरे को आप इससे सीखने को मिलता है यह आप एना जो नेगेटिव जो चीज होती है उसको एक बार साइड में रखके फिर भी मतलब हर चीज की प्रगती कैसे हो सकती है उन्नती कैसे हो सकती है और आगे कैसे लिजा जा सकता है नहीं हो रहा कोई बात नहीं कोई काम करते हैं उसमें तुरूटी भी आती है हर काम में आती है लेकिन फिर भी उसको आगे कैसे लिजा जा सकता है सरी आप से सीखने को मिलता मुझे लगता है कि आज का दिन मेरे लिए सबसे सोभागे शाली दिन है मैं सर आपके सामने बैठा हूँ आपके साथ बैठा हूँ यही मेरे लिए सर मैडल है यही मेरे लिए सब चीज़ है लोग अधिन के अधिए निड ऑफ यजाए अधिए टेक थेलिग से पार बोड तो डिव और मजी नेक्सटाइब नौ नेश्टेम कर ददी नवर मजर रहां जोल्ड ौड पूच्छर मारे पन के परिवार से मैंने एक दिन बात किया कि माताई जी का बहुत बड़ा कॉंटुपिशन है एक चुग आमको यह परवलंपिक करेंगे सर आपको हम देना चाहिए जुरूर लगाई यह है यह हमारी पैसान आप किसा है यह है यह जो फिज्वानों की टोली है है इसका यह लोगों में धारना है कि जो खेलते हैं वो पढ़ते नहीं है पढ़ने में उनको इंट्रूची नहीं है तो बस मैदान में खेलता रहते हैं जी सर्थ कुछ बोग तो मानते हैं इसे बड़े गहर जिम्बबार होते हैं और आप दोनों ऐसे हैं कि आप पीएच निकर रहे है इसने हाइस कर दिया जी सर्थ यह तो आप बहुत बड़ी परेना दे सकते हैं अब देश के नवजवानों को जी सर बसर स्कोर्स के साथ पड़ाई भी चल रही थी तो इससे एक फाइदा यह होता है कि हमें डिस्ट्रक्शन कम होती है खाब जैसी हम स्पोर्ट से फ्री होते हैं तो रेस्ट भी कर लेते हैं और साथ में हमारा समय खराब नहीं होता हम खाली और दिमाग ज़्यादा बठकता नहीं है इंचीजों से क्योंकि बिजी रहता है अपने और भी खेल खिलाडियों को बेजखा उनका अबज़र किया होगा उनकी टेक्निक अबज़र की होगी क्योंकि खेलने के लिए जाते हैं लेकिन बाकी साथ में सिखते भी हैं औरों को कैसे खेलते हैं किया करता है तो आपने भी बहुत कोशिखा हूँ सर बाकी खिलाडियों से सर हमने ये सिखा है कि पहले जितने भी competition खेले दिमाग में competition का डर ये सब रहता था लेकिन इस बार का जो मेरा performance रहा मैं समझता हूं कि आप तक का सबसे best रहा मेरे दिल में कोई डर नहीं था कोई कुछ नहीं था मेरा हार एक तीर मुझे पता था कहा लग रहा है सर बच्पन में सर हम दुरदर्शिन में सर हम होंगे काम्याब देखते थे सर क्योंकि मेरी शिक्षा सर गाउं से शुरू ही थी तीन बार सर मुझे स्कूल वानों ने एडमिशन नहीं दी थी और जिन्दगी की सफ़र ने सर आज परलंटिक में मेडल दिखा के आपके बगल में बैठने का सोभाग की दिलाया है सर जो मेरे लिए परलंटिक मेडल से कम नहीं है और मैं भगवान को बहुत ज़्यादा धन्यवाद देना चाहता हूं सर मेरे स्वर्गी पिता जी कहा करते थे स्कूल में अभी सीट नहीं मिला तो कोई बात नहीं कभी ना कभी तुम जिंदगी में कुछ करके दिकाना मुझे लगता है सर उपर से वो जब मेरे बगल में जब आप बैठे है पूरे देश के प्रधानमंत्री बैठे है तो कई ना क खिलाडी से में हार गया था तो एक मेडल चूँग गई थी इस बार सजर सेमी फैनल में वही खिलाडी तक मुझे मिला और मेडल की बीच में वो ही खिलाडी खड़ा था और सर आपने कहा था जाने से पहले कि आप मत सोचना कि सामने कौन है आप अपनी बेश्ट देना आपकी प्रेराना थी सर और भाग्ये मेरे साथ ता सर आपके सामने सर ये प्रदर्शित करने का मुखा मिला है सर सोने से थोड़ा कम चुट गया सर बट मैं वाकई में सर सभाकिशाली महसूस करता हूँ अपने पराकरम से अपने पुश्णार्थ के कारण है यहाँ किसी की कृपा से नहीं है सर बट जो प्रेराना आपने दी है सर सारे खिलाडियों के लिए और मेरे लिए भी वह बहुत ही हम सभाकिशाली महसूस करते हैं सर जैसे और खिलाडियों ने भी कहा सर कि वहां जब बात करते थे जब आपने सर हम लोग इन से बात की और लोगों को वहां जो आफिसे लोग सोपीट होते थे लोग वन इंटेर्स उश्वास नहीं होता था कि हमारे देश के माननी प्रदान-मंत्रि हम से बात कर रहे ह। वाकाएं में सर हम बहुत गरोशाली महसूस करते हैं सर इंजी लोग पूरे देश का माहल बदल दिया इस आपको तो लगता हो कि में किसी एक को हराता हूं, ऐसा नहीं, आपने हारी हूई मांसिक्ता को हरा दिया, दिए बहुत बढ़ी बात है, और मैं जीतना भी ऑदर है और हार को हराना भी है, हार को हराने का मुर हमेशा बना रहेती, कैसा रहा अनुभाव? पहले आपको तीन बार मिल चुका हूँ, खिलाडी बन की, तो मेडल भी लेके आके आपको मिल चुका हूँ, इस बार आप कोज बन के मिल रहा हूँ, तो यह बहुत अच्छी बात है, कि मैं अपने देश के प्रदान मंत्री से बार बार मिल रहा हूँ, और यह भी अच्छी ब परा क्या है अधर अच्छा आपका गेम भी होता है तो अच्छा आप ऐसा हो गया कि आपने सेम संबान दे दिया यह बल्पोर परा को यह तो इसके लिए आपका बहुत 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 दन्यवाद कहता हूं थैंकि वरी मुच्छ मेरा पार्फॉमेंस एतना अच्छा दिया फस्ट टैम मतलब इतना रिजर्ट में दे पाया तो बहुत बहुत धन्नवाद आपसे बात करें आपको अर मेरा घर बला तो मतलब गाव बला पूरा जासम बनारी में ओलेंपिक गया है वो खुशी नहीं हम आपसे मिलना रही है वो उत्रैंब क बाला जासम माना रे थारी में और जोनो फोटोना ऐना फोटो जो आश्टरे देलो का मुझे बहुत खुशी हुए कि मैं इसमें पार्टिस बीध हाला कि मेरा मेल नहीं जाया और मैंने बहुत फाइट धी चाइना और कारेया के साथ और बहुत थाइट हुए उ मैं समझ रहे हूं मैं जीत गई वाव वाव अर सर आभी अब प्यारा प्लेयर को मोटिवेशन दे रहे हो वो बहुत अच्छी बात है हमारे लिए कि अभी प्लेयर ज्यादा मैडल लेके आ रहे हैं सर वो हमारे लिए बहुत बड़ी बात है मैं पहले वर्णागर से साइकल पर सुन लिया जाता था सर मैं बस एकी बात बोलना चाहती हूं कि जब मुझे मदलब टुक्यो जाने के बाद वाइरल इंफेक्शन हो गया और 103 बुखा रहता था पहला मैच मेरा मरल बहुत ही बुरा गया और उस दिन मरल उस दिन जो मेरी रात थी ना बहुत मुश्किल वाली रात थी क्योंकि मैंने बहुत हार्डवक किया है यहां तक आने के लिए तो उस दिन मतलब एक ही मेरे दिमाग में खयाल आया कि जब आप सब को मिले थे तो उस दिन मतलब हमसे बात आपकी नहीं हुई थी तो पहली बात मेरे दिमाग में यही था कि मुझे आपसे मिलना है कुछ भी हो जाए और दूसरी बात ये थी कि अगर मैंने आज कुछ नहीं करके दिखाया हाँ मेरा बॉडी रियक नहीं कर रहा है लेकिन अगर आज मैंने कुछ करके नहीं दिखाया तो मैं कभी नहीं कर पाऊंगी तो बस आपसे ज़र जो मोटिवेशन मुझे हमेशा मिला है आपसे जो मैं कुछ सीखिए हूँ जो लोगों कि सोच हैं अभी नहीं तो कभी नहीं मैं उससे सहामत नहीं और इसलिए मैंने इस बार लाल के लिए से कहा यही समय है सही समय हर वक्त के समन में यही समय है सही समय अभी नहीं तो कभी नहीं ये यह नेगेटिविटीविटी लानी नी चाहिए बिलकुल दिमाग में से निकाल दो तो वही पॉजिटिव थोट्स बनाके मैं पिर खिलना शुरू किया दो अब तो भाविना जायंट किलर बन गई है इसलिए अब हमेशा पॉजिटिवी सोच और पॉजिटिवी बोलो यह से अब लोगों ने बहुत पुर्शार्थ किया है और बहुत सच्वज में परणाम भिया है तब भी मैं बहुत तैयार था कि मैं जाओंगा और डेफिनेटली अपने देश का नाम और जंडे को उपर लहराता हुआ देखूंगा मेरी एक बहुत सपना था कि मैं ओलम्पिक खेलू तो वही चीज़ है कि अगर आप दिल से चाहो तो पूरी कायना जुड़ जाती है उस अपने को पूरे करने के लिए तो वही चीज़ में अभी मैंने पाटिस्पेट किया और अपना और देश का और अपने पूरे भारत का जंड़ा पूरे विस्प में लहरा पाया ये मेरे लिए खुस नसीब है और सर ये सब कुछ हो पाया आपकी जो सब्द है क्योंकि आपके सब्द और आपके जो चेहरे तेज है सर एक्टि में ये बोलना चाहूं को सर क्योंकि हम जब भी बात करते हैं फैमिली में या हमारे गाव में तो आपका तेज देके हमको यह लगता है कि नहीं सर ये बोल रहे है प्रमवध आपने जो कहा कि तेज है ये मैं तो स्वैंप्रकाशित नहीं हूं मैं पर प् जरूर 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 तो सो टाका ले आव सो तंदिये है शुक्ति रोव बड़ा इतने सारे पारलंपिक्स आये और गए लेकिन ये पहला ऐसा पारलंपिक्स है जो पूरे देश ने सिर्फ मेडल्स की गिंती नहीं किये लेकिन खेल देखे है और ये जो बदलाव आया है पूरे देश में आइधिंक इसकी हम बहुत इंतजार था कि सिर्फ क्रिकेट तो जब मैं स्कूल में थी तब मुझे था कि मैं मेडिसन या इंजिनेरिंग पड़ू और दोने में मुझे एद्मिशन महीं मिला तो तब वैसे मेरी शूटिंग की करियर की शुरुआत हुई और तब से ही मुझे ये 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 एक पैशन ही रहा मैं दोजार चार के लिंपिक फाइनल्स में थी और अब मैं अजब कोच इंडियन टीम के साथ हूँ इस पर देखकर में कहूंगी कि हजारो अरुना और सामने आएंगी और अच्छा करेंगी और मेडल लेकर रहेंगी अरुना बताइए नमस्कार सर पहले तो मुझे बहुत बहुत अच्छा लग रहा है कि मैं आपके साथ ऐसे बिल्कुल पास ही बैटी हूँ फ्रेंट सीट पे आज मेरे मम्मी पापा बहुत ज़्यादा खुश हो रहे होंगे क्योंकि उनके लिए आप एक आइडल हो आपको बहुत ज़्यादा फोलो करते हैं और मेरे लिए ये बहुत प्राउड की बात है कि म कर दो करेंगे कुछ नी होगां। उनको सहराई की जरूत होती है बढग ऐसा नहीं है हंटीकापस हैंडीकापस नहीं होते हुथ हम भी तो सबसे बड़ी पुली हैं लगा गभ नए खेल में जाना ऱ cannabis की प्हारत की पैच्वाब नहीं हैं बड़ी बाद थैंक यू सेल आपने बताईए गोल्डन गल बन कहीं हो अब तो आपका बहुत-बहुत धन्यवाद हमें यहां बुलाने के लिए सम्मानित करने करें और जब मैं फाइनल्स खेल रही थी क्वालिफिकेशन में 7 थाकर मेरे दिमाग में बस आपकी बात चल रहे अब आपने काहा कि अपना बेस्ट देना है 100 परसंट देना है मेडल की नए सोच नहीं है और कोई बोज लेकर नहीं चल लाए दिमाग में तो मैंने बस वही सोचा मैंने बस अपना बेस दिया अपने प्रोस्टेस पर ध्यान दिया और मेडल तो अपने आप हो गया उसका कि अपना बेस्ट दे सकती हो और मैं और मैं भारत का जंडा उपर कर सकती हूं तो इसलिए मेरे मेरे मेडल सब ही बारतियों को डेडिकेट करना चाहती हो दोनों और मैं आप बहुत थैंग्फिल हूँ कि आपना सपोर्ट किया हूं और अगर आप ऐसे आपका आशरवाद र साथ तो हम अगले काई डेकेट्स तक बहुत ही अच्छा प्रदेशन करते रहें बहुत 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 सुक्रामना है अपको थैंक्यू सर जैन सर में नाम सर्दिपेंदर सिंग है मैं उत्तर प्रदेश के संबल जले से बटपुरा गाउं से हूं मैं किसान का बेटा हूं औ आपने सभी खिलाडियों को बहुत अच्छा सम्मान दिया सभी का मान बढ़ाया और सर आप अपने सम्मान और खिलाडियों के लिए आशिरवाद ऐसे ही बनाए रखें सर हम बस यही आप से प्रात्मा करते हैं और फिर जब हम लोग यहां से गए और आपने जो हमारा मतलब कोन्पिडेंस यहां से बना के ऐसे बेज दिया कि जाओ गाड़ी स्टार्ट यहां से कर दी हमने जाओ चला के और अपने घर आ जाओ हम सर ऐसे ही बस गए अपना मैच के अच्छे से कॉन्पिडेंस के साथ और हम आपके साथ आगे अपके अशिरवात के लिए देखें है मेरी बहुत शुक्तामरा आप सबको अच्छा बेटा शुक्ते रहो अच्छार मेरो नाम टेक शंद है और सबसे पहले मैं आपको बहुत-बहुत धन्यवाद करना चाहूंगा क्योंकि आप जैसे पारा खिलाडियों जैसे आज बात कर रहे हैं और हमारे जाने से पहले जैसे खिलाडियों से बात कर रहे थे और मेरा परिवार भी उससमें लाइव देख रहाता तो उसमें हम खिलाडियों को तो उर्जा मिलती ही है बट हमारे परिवार को भी उर्जा म कि अपने पराक्रम का परणाम है आपने पराक्रम कि और जिए पराक्रम ऐसे एक राक्रम को था है आठाट ज़स तक आपको महनत करनी पड़ती है तुब थीन तीन बज़े उट भुलाए अगर ओपोच तो भी भागड़ा पड़ता है तन्वाद देना चाहता हूं उन किया मेरे दोस्तों ने सपोर्ट किया और में वापस से तयार हूआ और आज ऑलंपिक्स के अंदर मेरे उपर से खट गया और आने वाले पेरोड़ों पिक्स के अंदर मैं 100% उस्वास दलाता हूं कि मेरा मेडल का कलाच चंज करने की पूरीज को शिज करूँगा देवेंद सब्सक्राइब मेरे को यह बोला है कि सर को मेरा नमस्कार बोलना जी आले तो आपको नमस्कार जर्वेटी के तरफ से अजवाद दीजिया मारा बिलकुल सब्सक्राइब 2004 के अंदर में एथेंस परालंपिक्स में गया था एक कोलेज स्टुडेंट था उस्टाइल में कैसे कैसे मेनेज़ कि आज बताओना हो दिल की वात वो मेरी मा के गैने देट के वेट तो मुझे आज खुशी इस बात की एकि जब मैं वहाँ ओल्ड मेडल लिया चार में फिर सोला में लिया और मेरा सर हर वेक्तिय एक सपना होता है कि ओलंपिक मैडल नो मेरा थोड़ा सा अलग सपना था ओलंपिक मैडल की हैट्रीक बनाओ तो उस हैट्रीक बनाई मैंने उसमें कामिया वाओ उस मिशन में और मुझे बहुत खुशी है कि देश के लिए मैंने एट्रिक बनाई है मैडल की सर मैंने एक बात कहना चाहूँगा कि जो जानने से पहले आपने जो हमें मौटिवेट कि परिवार के साथ बात कि आपने पो आपको बद खेल के आना है विसेश तोर पे मेरे सिता आप में बात करके काया कि आप पर प्रेशर भी बनाते होगे आपका अड़ा जाएगा तरह ऐसा है उसमें आपने जो असला दिया उसी उसले के साथ टोक्यों पहुंचे हम और टोक्यों में पहुंचने के बाद उसी उसल कि एक कि लाड़े के पीछे तीन कोलें है तो एक बंढ преды में बदा क्यों सथ गया है कि एक के हविए प्चे तीन एक ऒच आएफ दिशू आता है टार्ट प्रिंश्ट्रेश內म रगता एसदरों में ने करू आताले यहा आज मेयरे साथ 1 थिजिओ था सेथिंश्ट्रेनर च् कि आप सब को बहुत बहुत सुब कामना है मेरी कि अच्छे पहले तो फिर से एक बार कि आप सब को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं आप सब का अभिनदन करता हूं लेकिन मैं आप से कुछ अफिक्षाएं भी करता हूं अब आपकी एक पहचान बनी एक प्रकार से आप सेलिबरेटी बन गये हैं आपके परिवार जनों में आपके गाउं में समाज में आपको आपकी दरब देखने का नजरिया बढ़ला है स्वाबाविक है और वो आपकी तपस्या के कारण आपके पुर्शार्त के कारण आपके पराक्रम के कारण अब ऐसे मैं आपकी छोटी छोटी चीजें भी अब देश की बहुत बड़ी सेवा कर सेबाएं कि बहुत लोगों को मोटिवेट कर सकते हैं कि देखिया आजहादी के 75 साल है और 2023 15 अगस्त तक हम इसको मनाने वाले हैं और 24 में आपको परिश जाना है तो एक पगार से आजहादी का अमृत महुत्सव यह पूरा कारकार आप लोग देश को क्या दे सकते हैं देश को कैसे मोटिवेट कर सकते हैं आपके आसपास के लोगों को स्कूल के लोगों को और बच्चों को और नवजवानों को कुछ न कुछ संकल्प कीजिए इस आजहादी के अमृत महुत्सव में मेरी खेल जगत के उपरांत अतिरिक मैं कोई एकात जिम्मा दूं और मैं उसको पूरी तरह समय दूं सब्ता में एक घंटा महिने में एक घंटा जो भी अपनी स्विज़ा है लोग आपकी बात को आपके भावार को बहुत स्विकार करेंगे और देश में बडलाव लाने में बहुत बढ़ी भूमिक आदा कर सकते हैं आपके पहुत कुछ है देश को देन पहले क्या था कल क्या था वो सब छोड़ दीजिए आने वाली कल आपके लिए बहुत बुझवल है और इसका फूरा फाइदा उठाइए मैं हर पल आपके साथ है आपके सपने यह हमारे सपने हैं कि वो सपने साकार करने के लिए मैं जहां हूं जो भी जिम्मेबारी हैं मैं कुछ न कुछ करता रखता है यह मैं आपको विश्वाद दिलाता हूं मेरी तरब से फिर एक बाद बहुत बहुत शुपकार उना है अपको नहीं बाद करता है झाल करता है झाल झाल